दोस्तों, आपने कहावत सुनी होगी कि Rome was not built in a day, यानी रोम एक दिन में नहीं बना था। बड़े बड़े कामों को अंजाम में लाने के लिए समय लगता है, धैर्य रखना पड़ता है। दोस्तों, आज बात करेंगे Mind Management के बारे में। आमतौर पे हम time management के बारे में बात करते हैं कि समय का प्रबंधन कैसे किया जाए, लेकिन असल बात मन के प्रबंधन के बारे में है। यदि हमने मन के प्रबंधन को करना सीख लिया, समझ लिया, अंडरस्टैंड कर लिया, अपने अंदर इनकलकेट कर लिया, हमें टाइम की कोई कमी नहीं रहेगी और कम समय के अंदर ही हम बहुत बड़े-बड़े कामों को अंजाम दे पाएंगे। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। दोस्तों, डेविड कैडवे ने किताब लिखी Mind Management Not Time Management, जो इशारा करती है अपने दिमाग के प्रबंधन के बारे में, ना कि समय के प्रबंधन के बारे में। दोस्तों, जब हमें प्रोडक्टिविटी चाहिए हो और क्रिएटिविटी के साथ चाहिए हो तो हमें माइंड की जरूरत पड़ती है। हमारे दिमाग के दो हिस्से होते हैं, लेफ्ट हेमिस्फीयर और राइट हेमिस्फीयर। जो व्यक्ति इन दोनों दिमाग के हिस्सों का पूर्ण इस्तेमाल कर पाता है वो व्यक्ति जीनियस कहलाता है और वही व्यक्ति दुनिया के अंदर बड़े-बड़े काम कर पाता है। आज हम समझेंगे अपनी क्रिएटिविटी के ऊपर काम करते हुए अपनी प्रोडक्टिविटी को कैसे बढ़ाएं। इस किताब को समझने के लिए इसे हमने पांच हिस्सों में डिवाइड किया है। पहला पार्ट Mind Management. दोस्तों, सबसे पहले हमें ये समझने की जरूरत है कि किसी पर्टिकुलर समय में हम किस काम करने के मूड में होते हैं। दोस्तों, आमतौर पे अपनी टू do list बनाते हुए या वो कामों की लिस्ट बनाते हुए जो हमें दिन भर में करने हैं, हम कई बार उलझ जाते हैं। हमारा मन उस काम करने में नहीं होता जो हमने अपनी टू do list में लिखे हैं। हमारा मन कुछ और करना चाहता है, हमारा दिमाग कुछ और करना चाहता है, लेकिन टू do list के अंदर कुछ और ही लिखा होता है। तो इससे बचने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप अपने दिमाग से पूछो कि इस समय में ये काम आपका दिमाग करना चाहता है या नहीं। यदि वो करना चाहता है तो इससे अच्छी बात कोई नहीं हो सकती। और जब आपको आपके दिमाग के मूड का पता लग जाएगा और धीरे-धीरे ये आदत गहरी हो जाएगी, तब आपको समय के अनुसार अपने माइंड को मैनेज करने में कभी भी दिक्कत नहीं होगी। आपको सिर्फ इतना करना है कि आपको अपने माइंड के मूड को समझना है। दूसरा पार्ट है क्रिएटिव स्वीट स्पॉट। दोस्तों, क्रिएटिव स्वीट स्पॉट का अर्थ ही होता है यूरेका मोमेंट। आहा, कई बार हमें कोई काम करते करते अचानक ही एक इंसाइट आता है और हम कहते हैं आह मिल गया, यूरेका। इसे यूरेका मोमेंट कहा जाता है। ये अचानक हो सकती है क्योंकि काम करते करते जब हमारा दिमाग एक ऐसी स्थिति में आ जाता है, जब हमारा दिमाग फ्लो की स्थिति में आ जाता है, जब दिमाग बहाव की स्थिति में आ जाता है, जब वो सोचने से दूर चला जाता है, यानी वो शांत होता है और उसके अंदर कोई लहर नहीं उठ रही होती, तब ये यूरेका मोमेंट आती है। दोस्तों, ये यूरेका मोमेंट आमतौर पे मेडिटेशन करते हुए, सपनों के वक्त या फिर बाथरूम में नहाते हुए आती है, या कोई ऐसा काम करते करते आती है जब आप फ्लो में हो चुके होते हैं, जैसे एक्सरसाइज करते हुए, चलते हुए, या कोई म्यूजिक सुनते हुए, या कुछ चीज़ बड़ी गहनता के साथ देखते हुए। दोस्तों, ये क्रिएटिव स्वीट स्पॉट आपके जीवन का लक्ष्य भी हो सकता है, क्योंकि हमारे मन के अंदर एक दिन में लगभग पचास हज़ार थॉट्स आते हैं और हमें ये पता ही नहीं होते कि कौन से थॉट्स उनमें से काम के होते हैं। ये यूरेका मोमेंट वाला थॉट बहुत काम का हो सकता है। बहुत सारे वैज्ञानिकों को, बहुत सारे म्यूजिशियंस को अपनी धुन बनाते वक्त और बहुत सारे वैज्ञानिकों को कोई नई रिसर्च करते वक्त ये यूरेका मोमेंट अक्सर आते हैं और ये यूरेका मोमेंट उनको भीड़ से अलग कर देते हैं, आउट ऑफ द थिंकिंग सोचने के लिए एक ऐसी चीज़ दे देते हैं जो शायद उनके काम करते हुए या सोचते हुए नहीं आती है। Part three, four stages of creativity. दोस्तों, कुछ भी क्रिएट करने के लिए हमें चार अवस्थाओं से गुजरना पड़ता है, चार स्टेजेस को पार करना पड़ता है। आइए जानते हैं वो चार स्टेजेस कौन-कौन सी हैं। पहली है Preparation. मान लो आप कोई किताब लिखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कंटेंट ढूंढना, लाइब्रेरी में जाना, इंटरनेट को सर्च करना, टॉपिक्स बनाना, ये सारा का सारा आता है Preparation में। जब आप तैयारी कर रहे होते हैं, जब आप कंटेंट ढूंढ रहे होते हैं, जब आप लिस्ट बना रहे होते हैं टॉपिक्स की, तो ये सारे के सारे काम को Preparation बोला जाता है। सब उन चीज़ों को अलग-अलग रिसोर्सेज से इकट्ठा करना Preparation की कैटेगरी में आता है। ये ब्रेनस्टॉर्मिंग स्टेज है। दोस्तों, इस स्टेज के बिना आप अगली स्टेज पे मूव नहीं कर सकते। ये फाउंडेशन है किसी भी काम को, किसी भी क्रिएटिविटी को करने के लिए। दूसरी स्टेज है Incubation स्टेज। दोस्तों, इस स्टेज के अंदर आप ब्रेक्स लेते हैं, क्योंकि जब आप ब्रेनस्टॉर्मिंग करते करते, बहुत सारा काम करते करते, चीज़ों को ढूंढते ढूंढते, इंटरनेट को खंगालते खंगालते, लाइब्रेरी के अंदर झक मारते मारते थक जाते हैं, तो आपके दिमाग को और शरीर को रेस्ट की आवश्यकता होती है और इस रेस्ट के अंदर ही आपका दिमाग दोबारा से कैलिब्रेशन के लिए तैयार होता है। अगर ये Incubation की स्टेज नहीं आएगी तो आपके दिमाग के अंदर वो ताकत और एनर्जी नहीं बचेगी जिससे आप थर्ड स्टेज के लिए मूव कर सकें। इसलिए काम करते करते आपको छोटे और बड़े ब्रेक्स लेने पड़ते हैं, जिसे हम Incubation कहते हैं। तीसरी स्टेज है Illumination. दोस्तों, Illumination के अंदर ही यूरेका मोमेंट्स आते हैं, जिसे हम क्रिएटिव स्वीट स्पॉट कहते हैं, जिसे हमने पहले पार्ट में डिस्कस किया है। दोस्तों, अचानक से होने वाली ये Illumination आपको नया इंसाइट देते हैं उस काम के बारे में जो कर रहे होते हैं, जिससे आप गुजर रहे होते हैं। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसा आपने बहुत बार सुना होगा कि प्रकृति भी आपके बड़े काम में मदद करती है जब आप पूरे दिल से उस काम को अंजाम देने में जुट जाते हैं। दोस्तों, इस यूरेका मोमेंट के अंदर आपको वो चीज प्राप्त होती है, आपको वो इंसाइट्स मिलते हैं जो आपको बड़ा बनाने में, आपको बड़ी सफलता प्राप्त करने और आपके बड़े विजन को सफल करने के लिए जरूरी होते हैं। और चौथी स्टेज है Verification. दोस्तों, आप अपने आइडिया को, आप अपने इंसाइट को, आप अपने यूरेका मोमेंट को, जिस पे आप काम करने वाले हैं और बड़ी सफलता को अंजाम देने वाले हैं, इस स्टेज के अंदर वेरीफाई करते हैं, उसके लिए प्रूफ इकट्ठा करते हैं, उसके लिए एविडेंस इकट्ठा करते हैं, उसको विज्ञान की कसौटी पे तोलते हैं। और जब वो चीज़ें वेरीफाई होनी शुरू हो जाती हैं, तब उस पे आप पूरी एनर्जी के साथ जुड़ जाते हैं और एक बड़ी खोज को अंजाम देते हैं, एक बड़े एक्सपेरिमेंट को पूरा करते हैं और दुनिया के सामने वो चीज़ लेके आते हैं जिसकी वाकई दुनिया को ज़रूरत है। पार्ट नंबर चार, seven mental state of creativity. दोस्तों, क्रिएटिविटी के अंदर हमारे दिमाग की भी अलग-अलग स्टेजेस होती हैं। आइए इनको समझते हैं। दोस्तों, ये मेंटल स्टेट सात किस्म की होती हैं। ये स्टेप्स की तरह से होती हैं, पहली, दूसरी, तीसरी, इस तरह से। तो पहली मेंटल स्टेट है प्रायोरिटाइज्ड मेंटल स्टेट। दोस्तों, इस मेंटल स्टेट के अंदर आप निश्चित करते हैं, आप अपनी प्रायोरिटी को डिसाइड करते हैं, आप जो काम करना चाहते हैं उनकी प्रायोरिटीज लिखते हैं, उनकी एक लिस्ट बनाते हैं। इसे हम प्रायोरिटाइज्ड मेंटल स्टेट कहते हैं। दूसरी मेंटल स्टेट होती है एक्सप्लोर मेंटल स्टेट। दोस्तों, जो चीजें आपने प्रायोरिटाइज्ड मेंटल स्टेट की स्टेट में लिखी हैं, उनको एक्सप्लोर करने का नाम मेंटल स्टेट है। जब उस पर आप काम करना शुरू कर देते हैं, उसको एक्सप्लोर करते हैं, उसके लिए आगे बढ़ते हैं और इंफॉर्मेशन को इकट्ठा करते हैं, यानी चीज़ों को एक्सप्लोर करते हैं, एनालाइज करते हैं, तो इस दूसरी स्टेज को एक्सप्लोर मेंटल स्टेट कहते हैं। और तीसरी मेंटल स्टेट है Research Mental State. दोस्तों, Research Mental State के अंदर आप चीज़ों का विश्लेषण करते हैं, अनुसंधान करते हैं और उसके लिए एविडेंस इकट्ठा करते हैं, सबूत इकट्ठा करते हैं। इसे हम Research Mental State कहते हैं। और चौथी है General Mental State. जब बीच-बीच में आप ब्रेक्स लेते हैं, सारी चीज़ों को, सारे तथ्यों को इकट्ठा करके जोड़ने का काम करते हैं, तो इसे हम जनरल मेंटल स्टेट कहते हैं। पांचवा है पॉलिश मेंटल स्टेट। दोस्तों, जब आपने Research Mental State के अंदर चीज़ों को एनालाइज कर लिया, अनुसंधान कर लिया, एविडेंस इकट्ठे कर लिए और जनरल मेंटल स्टेट के अंदर उनको मिलाकर एक कंक्रीट आइडिया डेवलप कर लिया, तब बारी आती है पॉलिश मेंटल स्टेट की। पॉलिश मेंटल स्टेट के अंदर आप अपने आइडिया को, अपनी रिसर्च को पॉलिश करते हैं और उसे पैकेजिंग के लिए तैयार करते हैं। और छठी मेंटल स्टेट है Administrative Mental State. दोस्तों, इस मेंटल स्टेट के अंदर आप अपने काम के साथ-साथ अपने परिवार को, समाज को और चीज़ों को भी समय देना शुरू करते हैं, ताकि आप मोनोटोनस ना हो जाएं, आपके जीवन के अंदर बोरियत ना हो जाए। तो इसे हम एडमिनिस्ट्रेटिव मेंटल स्टेट कहते हैं, जिसके अंदर हम अपने काम के अलावा भी दूसरी चीज़ों को अंजाम देते हैं। और सातवीं और सबसे अंतिम मेंटल स्टेट होती है Recharge Mental State. दोस्तों, जब हम अपने आप को हर तरह के काम से अलग कर लेते हैं और अपने मन को, अपने शरीर को, अपने दिमाग को रिचार्ज करते हैं, उसके अंदर एनर्जी, ऊर्जा का संचार करते हैं, तो इसे रिचार्ज मेंटल स्टेट कहा जाता है। इसमें हम मेडिटेशन करते हैं, छुट्टियां लेकर कहीं घूमने चले जाते हैं और अपने दिमाग को पूरी तरह से आराम देते हैं। तो दोस्तों, इस तरह से किसी भी क्रिएटिविटी के अंदर हमें इन सात मेंटल स्टेजेस से गुजरना पड़ता है। और आज के वीडियो का पांचवा पार्ट है Creative Cycles. दोस्तों, हर व्यक्ति को अपने बारे में सब कुछ पता होता है कि वो किस समय में किस काम के लिए बना है, उसके लिए कौन सा समय किस काम के लिए उत्तम है। इसे ही हम Creative Cycles बोलते हैं। दोस्तों, बहुत सारे रिसर्चर्स और बहुत सारे म्यूजिशियंस, बहुत सारे आर्टिस्ट और लेखक अपने काम को रात के समय अंजाम देते हैं। वो काम करने 12 बजे बैठते हैं और सुबह 4 बजे तक अपने काम को अच्छी तरह से करते रहते हैं। उसे ही उनका क्रिएटिव साइकिल कहा जाता है। ये हर व्यक्ति का अलग-अलग होता है। कुछ लोग क्रिएटिविटी की 4 स्टेजेस को भी अलग-अलग समय के अनुसार ढाल लेते हैं। दोस्तों, हर व्यक्ति का एक सर्केडियन रिदम होता है, एक नेचुरल स्लीप साइकिल होता है, उसके अनुसार ही हमारा शरीर काम करता है। जिन लोगों को रात में जागने की आदत होती है उनका क्रिएटिव स्वीट स्पॉट्स का टाइम अलग हो सकता है। जिन लोगों को दिन में जागने की आदत होती है उनका क्रिएटिव स्वीट स्पॉट अलग टाइम हो सकता है। उनकी यूरेका मोमेंट्स अलग-अलग समय पे आ सकती हैं। और दोस्तों, इस तरह से ही उनका सर्केडियन रिदम काम करता है, उनकी बॉडी की नेचुरल क्लॉक काम करती है और इसे ही हम क्रिएटिव साइकिल कहते हैं। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आज के डेविड कैडावी की book Mind Management Not Time Management की बुक समरी आपको अच्छी लगी होगी। यदि आपको लगता है कि लोग इस कि लोग इस समरी को सुनकर और ज़्यादा क्रिएटिव और प्रोडक्टिव हो सकते हैं तो इसे शेयर करना ना भूलें। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो इस तरह की मोटिवेशनल बुक समरी को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल भी दबा दें ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर किसी नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।